Good evening dear students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं पर्यावरणीय अध्ययन यानी कि Environmental Studies, जो BTEUP का सिलेबस है NSQF के अनुसार, उसमें हम 20 महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे सिलेबस में से देखेंगे कि वो सारे के सारे सिलेबस को कवर करते हैं और परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरुआत करते हैं हम। सबसे पहला जो प्रश्न है वो है सिंपल, पर्यावरण से आप क्या समझते हैं? आप जानते हैं परिधनावरण और उसको कैसे डिटेल में लिखना है, और पर्यावरण के घटक कौन-कौन से होते हैं। तो घटकों में आते हैं जैविक घटक, अजैविक घटक, उनमें फिर उपभोक्ता भी आ जाएंगे, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता, इस तरह से। तो सारा आपको इसमें पढ़ के समझ करके इसको एक्सप्लेन कर देना है। उसके बाद दूसरा जो बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है वो पारिस्थितिक तंत्र, या उसको कई बार बच्चों इकोसिस्टम को जैसे कहते हैं, तो कई बार हिंदी में जब अनुवाद करते हैं तो हो सकता है पारिस्थितिक तंत्र या पारितंत्र न लिख करके उसको इकोसिस्टम हिंदी में ही लिख दिया जाए। तो ये शब्द जरूर आप जानिए हिंदी और अंग्रेजी दोनों में। तो इससे आप क्या समझते हैं? इसके अलावा एक और टर्म होता है इकोलॉजी। तो इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी उसको हिंदी में कहते हैं, तो उससे आप क्या समझते हैं? तो बच्चों इकोसिस्टम अलग है, इकोलॉजी अलग है, लेकिन दोनों एक दूसरे से कहीं ना कहीं कोरिलेट करते हैं, तो दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। हो सकता है कई बार ऐसे पूछ ले कि इकोसिस्टम तथा इकोलॉजी में से आप क्या समझते हैं, तो दोनों को आपको अलग-अलग समझाना पड़ेगा। तीसरा है संसाधन, जिसको हम रिसोर्सेज कहते हैं, वो क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। जैसे आपका नवीकरणीय, गैर नवीकरणीय संसाधन यानी renewable and non renewable resources, गैर परंपरागत तथा गैर परंपरागत, इसके अलावा व्यावसायिक तथा गैर व्यावसायिक भी होते हैं। तो ये सारे आपको अच्छे से पढ़ लेना है, कॉन्सेप्ट अपना क्लियर कर लेना है। अगला है बच्चों चौथा, ये सतत विकास, जिसको हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं, वो क्या होता है, क्या इसके लक्षण होते हैं, वो आपको बढ़िया से समझ लेना है ताकि आप परीक्षा में अच्छे से लिख सकें। पांचवा है वायु प्रदूषण क्या होता है, इसके स्रोत, बिल्कुल बच्चों ये पांचवी छठवीं से लेकर के पढ़ाए जाने वाले टॉपिक्स हैं, तो निश्चित तौर से आपको लेकिन एक बार पढ़ना जरूर है। की पॉइंट्स जो मुख्य बिंदु हैं वो तैयार करना है ताकि परीक्षा में आप कहीं भी अटकें नहीं, आप सीधे लिखते चले जाएं जो भी आपसे पूछा जा रहा है। वायु प्रदूषण बता दीजिए, इसके स्रोत बता दीजिए, वायु प्रदूषण का मानव स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसको बिल्कुल ये भी उसी का एक पार्ट है। वायु प्रदूषण से बचाव कैसे किया जा सकता है या वायु प्रदूषण के नियंत्रण के उपाय कौन-कौन से हैं, ये भी इसी का वायु प्रदूषण से ही संबंधित है। तो ये सारे हेडिंग वाइज आपको तैयार कर लेना है। तो ये पूरा पूछा जाए या आपसे जो भी चीज़ पूछी जाए उसको आप एक्सप्लेन कर पाने में सक्षम हो पाएंगे। छठा है बच्चों वही वायु प्रदूषण की तरह आपका जल प्रदूषण भी है। तो जल प्रदूषण क्या है, जल प्रदूषण के स्रोत कौन-कौन से हैं, जल प्रदूषण का मानव स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है, जल प्रदूषण के कारण कौन-कौन से हैं और जल प्रदूषण से बचाव के उपाय कौन-कौन से होते हैं, ये पूरा का पूरा आपको जल प्रदूषण की जो मेन हेडिंग है उसके अंतर्गत पढ़ना है। तो जो भी पूछा जा रहा है, यदि जल प्रदूषण से संबंधित पूछा जा रहा है तो आप जितना उचित समय के हिसाब से आप लिख दीजिए, नहीं जितना पूछा जा रहा है वो आप लिख दीजिए।
अब इसी में जो जल प्रदूषण से ही संबंधित जो कुछ और टॉपिक्स है जिसको मैंने अलग प्रश्न में डाला हूँ, बीओडी तथा सीओडी को समझाइए, ये हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाता है, हर बार आता है। इसके अलावा पूछा जाता है वाटर ट्रीटमेंट जो होता है वो उसकी प्रोसेस क्या होती है उसको समझाइए। तो बीओडी, सीओडी और वाटर ट्रीटमेंट का जो पूरा प्रक्रिया या प्रोसेस होता है उसको आपको समझाना पड़ेगा। डायग्राम बनाकर समझा देंगे तो बहुत आपके लिए भी ईजी रहेगा और उसका इंप्रेशन बहुत बढ़िया पड़ेगा। आठवां हम आ जाते हैं मृदा प्रदूषण यानी सॉइल पोल्यूशन की तरफ। तो मृदा प्रदूषण क्या होता है, मृदा प्रदूषण के स्रोत कौन-कौन से होते हैं, इसके साथ ही इसी से जुड़ा हुआ है ठोस कचरे के प्रकार और इसके प्रभाव। जो ठोस कचरा होता है यानी सॉलिड वेस्ट जिसको हम कहते हैं अंग्रेजी में, वो क्या होता है और इसके जो इम्पैक्ट या प्रभाव होते हैं वो क्या होते हैं, इसको आपको ठीक से समझना पड़ेगा। नौवां है बच्चों, ये इस पे शॉर्ट में भी पूछा जा सकता है या प्रश्न के रूप में आ जाए, बहुत इंपॉर्टेंट है ठोस कचरा प्रबंधन जिसे हम कहते हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। इसके अलावा एक होता है ई कचरा जिसको ई वेस्ट कहते हैं यानी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, वो क्या होता है पूरा उसके बारे में उदाहरण सहित आपको समझाना पड़ेगा। और इसके अलावा तीसरा है सीवेज ट्रीटमेंट, तो ये सीवेज ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है, कौन-कौन से मेथड्स होते हैं, क्या होता है सीवेज ट्रीटमेंट, तो ये बच्चों आपको अच्छे से एक बार समझना पड़ेगा। और जितना हो सके चित्र जरूर बनाइए, आरेख जरूर बनाइए और उसी को एक्सप्लेन करने की आदत डालिए। दसवां प्रश्न है आपका ध्वनि प्रदूषण से संबंधित। तो ध्वनि प्रदूषण क्या होता है इसको समझिए, ध्वनि प्रदूषण के स्रोत कौन-कौन से होते हैं, ध्वनि प्रदूषण की जैसे इकाई क्या होती है, डेसिबल आप जानते हैं, और मानव स्वास्थ्य पर ध्वनि प्रदूषण का क्या प्रभाव पड़ता है ये भी। तो ये सब बच्चों ध्वनि प्रदूषण से जुड़े हुए सारे उसके सब टॉपिक्स हैं, तो आपको एक ही में सब छोटे-छोटा पॉइंट्स बना करके लिख लेना है। तो जो पूछा जाए वो आप लिख दीजिए। यदि सिर्फ ध्वनि प्रदूषण पूछा जा रहा है, पाँच नंबर का है, तो सारी हेडिंग छोटी-छोटी डाल करके सब में लिख दीजिए। और ध्वनि प्रदूषण को कम करने के विधियां या मेथड्स कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में भी आपको बढ़िया तरीके से लिख देना है। अब हम बात कर लेते हैं पर्यावरण संरक्षण से रिलेटेड जो कानून बने हैं, विधान बने हैं या पर्यावरणीय विधान, उन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखने को पूछा जाएगा। तो ये बच्चों जो ये जो प्रश्न है पर्यावरणीय विधान जो होते हैं इससे रिलेटेड हंड्रेड परसेंट जल प्रदूषण या वायु प्रदूषण में से एक या दोनों हंड्रेड परसेंट पूछे ही जाएंगे। तो ये बच्चों सिर्फ एक बार समझने का टॉपिक है, आधा से ज़्यादा तो उसी में लिखा हुआ है कि जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण एक्ट नाइनटीन सेवेंटी फोर बना, तो वही समझा देना है कि ये एक अधिनियम है जिसका निर्माण उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया था। अब समझ में आ रहा है कि जल प्रदूषण से रिलेटेड है तो सारे जो पॉइंट्स हैं वो जल प्रदूषण से रिलेटेड, किस तरह से इसको रोका जाएगा, किस तरह से जुर्माना लगाया जाएगा, क्या-क्या प्रावधान है, वो सारे लिख देना है।
अगला है तेरहवां, तो जल प्रदूषण वाला हो गया आपका बारहवां। इसी तरह से वायु प्रदूषण का निवारण एवं नियंत्रण एक्ट जो बना था 1981 में, उसको आपको विस्तार से समझा देना है। अगर ये पर्यावरणीय संरक्षण कानूनों की बात की जाए तो इसमें जो जो आते हैं वो सारा आपको एक्सप्लेन कर देना है कि पर्यावरणीय संरक्षण के लिए जो विधान या कानून कौन-कौन से बने हैं और उनके क्या-क्या उनमें शामिल किए गए हैं बिंदु, उनको आपको समझ करके लिख देना है। तो ये बच्चों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक तो ये जल प्रदूषण वायु प्रदूषण वाला जो एक्ट है कब बना था, क्या-क्या प्रावधान है, और एक पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो 1986 बना था उसको भी स्पष्ट करने के लिए या उसके नियम कौन-कौन से हैं उसको समझाने के लिए भी आ सकता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, बिल्कुल कोई भी बता सकता है कि ये पेपर में 100% आने ही आने हैं, इनसे बचने का कोई उपाय नहीं है, क्योंकि ये परीक्षा में यही आपके टॉपिक्स यही सिलेबस में है, इससे बाहर पेपर नहीं जाता। यही घुमा फिरा कर वो भले ही संक्षिप्त टिप्पणी में पूछ ले, चाहे वो सीधे पूरा लिख करके पूछ ले या कुछ और उसमें जोड़ दे का प्रश्न, तो वो एक अलग चीज़ है। पंद्रहवां हम बात कर लेते हैं एनजीटी। एनजीटी का फुल फॉर्म होता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जैसे इसको राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण बोलते हैं या राष्ट्रीय हरित ट्रिब्यूनल बोलते हैं। तो ये बच्चों इसमें एनजीटी क्यों बना था, आधे से ज़्यादा चूंकि पर्यावरण से संबंधित विषय है तो नेशनल समझ में आ रहा है कि राष्ट्रीय स्तर का एक ट्रिब्यूनल है जो कि हरित ग्रीन कहीं ना कहीं जो पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए या उससे कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, जो उसको कहीं ना कहीं पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने से रोकने के लिए कहीं ना कहीं प्रावधान करता है। तो बहुत सारे उसके बिंदु होते हैं। एनजीटी का नाम आपने सुना भी होगा, क्लास में भी मैंने बच्चों को बताया था। एनजीटी की वेबसाइट है, आप उसको विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं, सारा कुछ उसी में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। बड़ा महत्वपूर्ण है पर्यावरणीय प्रभाव आकलन ईआईए, इसको आपको शॉर्ट में ईआईए कहते हैं, इसको आपको समझाना रहेगा क्या होता है पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, तो मेन मेन पॉइंट्स आपको इसमें लिख देना है। इसके अलावा राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड होते हैं, जैसे यूपी में भी राज्य, यूपी का राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है, तो उनके कार्य क्या होते हैं, जैसे वाहनों का हम प्रदूषण सर्टिफिकेट बनाते हैं, आप जानते हैं टू व्हीलर का, फोर व्हीलर का, तो वो सभी इसी में आते हैं राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अंतर्गत। तो यही सारे कार्य उनके होते हैं, प्रदूषण को रोकना, फाइन जुर्माना लगाना, लाइसेंस देना, ये सब आप पढ़ लीजिए। इसकी भी वेबसाइट है, मैंने यूपी पीसीबी इस तरह से पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड यूपी का इस तरह से है, आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। उस वेबसाइट को विजिट करिए, सारा कुछ उसमें लिखा हुआ है, उसके अधिकारों के बारे में बताया है, बोर्ड के कार्यों के बारे में फंक्शंस बताए हैं, वो सारा है। अठारहवां ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बिना देखे कोई कह सकता है कि यह हंड्रेड परसेंट आने ही आने हैं, चाहे वो संक्षिप्त टिप्पणी के रूप में पूछ लें, चाहे वो प्रश्न बना करके पूछ लें। जैसे ओजोन परत क्षरण, ये कक्षा पाँचवीं से बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया जाता है, तो आप चूँकि अच्छे हायर एजुकेशन में हैं, आप लोग पॉलिटेक्निक स्टूडेंट्स हैं, थोड़ा सा अच्छे से बना करके यदि कोई डायग्राम बन रहा हो, पॉइंट वाइज बढ़िया से उसको बना करके लिखेंगे तो बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। उसकी इक्वेशन भी लिख दीजिए, ओजोन की ऑक्सीजन से कैसे उसका डिप्लीशन होता है, कैसे बनता है, तो थोड़ा सा इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा। तो ओजोन लेयर डिप्लीशन हो गया, अम्लीय वर्षा एसिड रेन हो गया, ग्लोबल वार्मिंग जिसको वैश्विक तापन कहते हैं, तो हिंदी और इंग्लिश में हो सकता है हिंदी में भी ग्लोबल वार्मिंग लिख दे, अंग्रेजी में ग्लोबल वार्मिंग रह गई, या हिंदी में वैश्विक तापन कह दे, या हो सकता है हिंदी में कुछ और अनुवाद कर दे, तो ये आपको समझना पड़ेगा। हरित गृह प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट जिसको कहते हैं, बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है। हरित भवन कॉन्सेप्ट जो ग्रीन बिल्डिंग का कॉन्सेप्ट है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये सारे प्रश्न इनमें से मैक्सिमम या तो पूरे आएंगे या फिर चार पांच तो आने ही आने हैं, आप इससे कोई भी बच नहीं सकता है, ये आप चीज़ जान लीजिए, क्योंकि हर बार ये पूछा ही जाता है। बस ये प्रश्न ये हो सकता है कि अलग से प्रश्न कैसे बनाकर पूछा जा रहा है या संक्षिप्त टिप्पणी के रूप में पूछा जा रहा है, वो एक अलग चीज़ है, वो कैसे भी हो सकता है। इसी में आप देख रहे हैं पदार्थों का पुनःचक्रण, जिसके रिसाइकलिंग ऑफ मटेरियल हम कहते हैं। तो रिसाइकलिंग ऑफ मटेरियल क्या होता है, पदार्थों का पुनर्चक्रण क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है, और स्मार्ट मटेरियल्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इनमें से दो में से दोनों या एक जरूर पूछा जाता है, ये आप नोट कर लीजिए। और सबसे लास्ट में फिर मैं यही कहूँगा कि वायुमंडल की जैसे संरचना के बारे में भी कभी कभार प्रश्न आ जाता है कि वायुमंडल की जो विभिन्न परतें होती हैं वो कौन-कौन सी होती हैं, या मंडल डिफरेंट जो होते हैं कौन-कौन से होते हैं, उनके नाम बनाने की ट्रिक भी है, आप उसको देखेंगे नेट पे तो मिल जाएगा, उसको सीख लीजिए और उसमें बढ़िया से संक्षिप्त टिप्पणी पूछा जाए या अलग-अलग जैसे भी प्रश्न के रूप में पूछा जाए उसको आपको लिख देना है। तो ये थे बच्चों बीस महत्वपूर्ण प्रश्न, पूरे के पूरे सिलेबस को कवर किया है। पुराने जो प्रश्न पत्र थे उनका अध्ययन करके ये प्रश्न बनाए गए हैं। तो बीस प्रश्नों को लिख करके आपको उसमें शॉर्ट ट्रिक्स यानी छोटे-छोटे टॉपिक से हेडिंग हेडिंग लिख लेना है, ताकि एन परीक्षा के पहले आप आधे घंटे भी रिवीजन कर लेंगे तो पूरा आपके माइंड में फ्रेश बना रहेगा। और बढ़िया तरीके से ढाई घंटे तक थ्योरेटिकल विषय है, कहीं ना कहीं जितना अच्छा लिखेंगे उतना ही आपको अच्छे नंबर मिलने की संभावना रहेगी। बढ़िया से आपको लिखना है सजाकर अच्छे से हेडिंग डालते हुए, तो बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। इसके साथ साथ आपको सीखना भी है, क्योंकि बहुत ज़रूरी है प्रत्येक जो, जो इतनी भी ब्रांच चलती हैं सभी में कॉमन होता है। जैसे सिविल वाले अभी थर्ड सेम में पढ़ते हैं, इसके साथ और कुछ ब्रांच वाले थर्ड सेम में पढ़ लेते हैं, मैकेनिकल वालों के लिए और कुछ अन्य ब्रांचेस के लिए फोर्थ सेम में। सिलेबस वही है, सारा चीज़ कॉमन है, कोई अंतर नहीं है। तो जब भी पेपर हो आपको ये सारे इतने ज़रूर अच्छे से तैयार कर लेना है। इतना करने के बाद यदि आपके पास समय मिलता है तो आप जो भी यदि देखिए कुछ और तो नहीं आपका छूट रहा है, कुछ और घुमा करके प्रश्न तो नहीं पूछे गए हैं, तो उनको भी आप देख लीजिए और सीख लीजिए, सीखने की कोई सीमा नहीं। तो आज के लिए बच्चों इतना काफ़ी है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कीजिए। इसी तरह के उपयोगी वीडियो के साथ फिर आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच. आप सभी का दिन शुभ हो।